वेलकम टू संदाइज क्लासेस दोस्तों अभी सोरी इसके लिए थोड़ी सी टेकनिकल इसू आ गई थी इसलिए हमें जो है जो 630 का था उस टाइमिंग पर हम नहीं शुरू कर पाए है तो हम लोग अभी फिर से इसे स्टार्ट कर लेते हैं हमने स्टार्ट किया बट बट इस वर किसू तो हम लोग फिर से इसको देख लेते हैं कि क्या है यह कोईस्टन को हमारा जो आई एसस पेपर वन का सॉलूशन है 2016 का यह सॉलूशन है और यह स्रीज एक का कोईस्टन नमबर 6 है तो हम लोग इस कोईस्टन को देख रहे थे दोस्तों मैं आपको बतला दूं कि संडाइज क्लासेस जो है वो देली कोचिंग सेंटर है जो इंडियन स्टेटिस्टिकल सर्विस के लिए कोचिंग स्टेशन कर रहे है 2020 के लिए 2021 के लिए भी तो वो लोग रिवीजन कोर्स स्टार्ट कर रहा हूं मैं आप रिवीजन अपना कर सकते हैं हमारे इस चैनल पर ऑनलाइन लाइफ जो कि आपको पर डे मैं 40 कोईस्टन कराऊंगा 40 मिनट में 40 कोईस्टन कराऊंगा और साथ में एक question आपको दूँगा जो कि आपको next day के लिए आपका homework होगा आपको हम अपने telegram का channel का link देंगे जिसमें आप privately उसमें join कर सकते हैं और उसमें join करने के बाद आप आसानी से हमें आपको जो है आपको मैं दे दूँगा आप आपको आपको answer लिक सकते हैं आपको telegram का यह facebook का मैं गूप बना दूंगा जो कि private होगी और आप वहां answer writing कर सकेंगे तो आपको answer writing की भी practice होगी और यह बिल्कुल free है no cost for this one ठीक है तो यह free है मैं साथ ही साथ मैं बतला दूं कि मैं पर्मूटेशन कॉंबिनेशन की भी एक स्रीज ला रहा हूँ जो कि स्टैटिस्टिक्स के लिए जो बेसिक स्टैटिस्टिक्स है उन बच्चों के लिए बहुत ही फाइदिमंद है तो आप हमारे वीडियो को देखते रहिए आप इसको सेर कर दिजिए लाइक कर दिजिए सब्सक्राइब कर दिजिए तो चलिए हम लोग देखते हैं इस कोईस्टिन को सबसे पहले कहता है कि एक पोईशन वैरियेट एक्स है ज मीन इक्वल तो वन बाई तो तो यहां पर सबसे पहले दिया हुआ है कि एक्स फॉलोग पोईशन सॉलूशन हम लोग स्टार्ट करते हैं यहां पर दिया हुआ है गिवेन कि एक्स फॉलोग पोईशन लेमडा मालो लेमडा अगर होता तो हम जानते हैं कि expectation of x क्या होता expectation of x equal to lambda हो जाता इसी तरीके से variance of x भी इसका lambda हो जाता इसी तरह से mu 3 x जो होता वो भी इसका lambda हो जाता ठीक है और इसके साथ ही जो है आपको mu 4 x जो होता वो होता 3 lambda squared plus lambda ठीक है यह आप जानते हैं ठीक है तो इसको हम लोग use करते हुए y का statement हमारा दिया गया है वह statement नहीं चार चीजों के बारे में है इसलिए हम नहीं चार चीजों के बारे में discussion करेंगे सबसे पहले तो expectation of y जो होता है वह expectation of x के में 2 से this is equal to expectation of 2x और यह बाहर निकल जाएगा तो 2 into expectation of x हो जाएगा जो की हो जाएगा 2 into 1 by 2 lambda की value दीवी है 1 by 2 ठीक है दिया हुआ है कि mean equal to 1 by 2 है देख लिजे question में x has mean equal to 1 by 2 तो lambda की value दीवी है वो है दीवी 1 by 2 तो this is equal to 1 expectation of x equal to expectation of y equal to 1 आ गया और हमारा जो statement है उसमें भी दिये ही दिया expectation of y equal to 1 यानि कि पहला statement सही है दूसरे statement पर बात करें तो variance of y क्या हो जाएगा variance of y equal to expectation of y minus expectation of y ठीक है इसका whole square and this is equal to हो जाएगा expectation of देख लिजे 2x minus 2 into expectation of x यह होगा न तो देख लिजे 2 और 2 इसका square तो 2 का square बाहर 4 हो जाएगा और यह हो जाएगा variance of x ठीक है this is equal to हो जाएगा 4 into 1 by 2 this is equal to 2 आप देख सकते हैं यह variance of y जो दिया हो है वो 4 है हमारा 2 आया है यानि कि दूसरा जो है statement गलत है फिर हम लोग देखते हैं कि जो mu 3y होगा mu 3y mu 3y equal to क्या हो जाएगा expectation of y minus expectation of y this का whole q and this is equal to हो जाएगा expectation of 2x minus 2 into expectation of x this का whole q और 2 का q बाहर हो जाएगा into mu 3x clear है तो this is equal to हो जाएगी 8 into 1 by 2 this is equal to 4 तो आप देख रहे हैं mu 3y equal to 4 आ रहा है और हमारा दिया हुआ भी है mu 3y equal to 4 तो ये 3 चीज़े निकल गई आगे जो हम लोग देख रहे हैं वो है mu 4y ठीक है mu 4y similarly करके हम लिख सकते हैं कि 2 to the power 4 into mu 4x clear है तो this will be equal to क्या हो जाएगा 16 2 to the power 4 16 into 5 by 4 आया है हमारा expectation of आप देख सकते हैं lambda square plus lambda करेंगे तो क्या हो जाएगा 100 देख लीजिए 3 into 1 by 2 का square plus 1 by 2 this is equal to आपको हो जाएगा कितना 3 by 4 plus 1 by 2 plus 1 by 2 this is equal to 5 by 4 हो जाएगा तो आपको इसको आसानी से देख सकते है 16 into 5 by 4 4 4 जा 16 4 5 जा 20 तो mu 4y की value हमें आई 20 बट यहां दिया हुआ है mu 4y equal to 28 तो आप इसको देख सकते हैं sorry यह गलत है mu 4y equal to 20 होना चाहिए तो हमारा पहला एं तीसरा सही है हमारा जो c option है वो यही कह रहा है कि पहला एं तीसरा सही होना चाहिए तो यह जो था हमारा 2016 का question था 2016 का question पेपर हमने solve किया question number 6 था यह आगे भी हम लोग करते रहेंगे और आप देखते रहें दोस्तों मैं आपको बतला दूँ कि संडाइज ग्लासे से एक देली वेस्ट कोचिंग सेंटर है जो इंडियन स्टेटिस्टिकल सर्विस की प्रिपेरेशन को राती है साथ ही हम बी एच्यू आइटी जैम स्टेटिस्टिक्स बी एच्यू स्टेटिस की जो CSE के स्टेटिस्टिकल ऑफिसर की एक जाम होती है इन सब की प्रिपेरेसन के लिए एक आल-인-all प्लेटफॉर्म क्रियेट किया हूँ जिस पे आप आकर के join कर सकते हैं आपको video course लेनी है recording course लेनी है live course लेनी है सारी की सारी चीज़े आपको all at one platform मिलेगी interview की भी preparation हम करवाएंगे और सबसे बेहतरिन feature कि आपको जो है statistics के field में कोई भी exam हो आप हमें comment कर सकते हैं आप हमें comment में बतला सकते हैं कि आपकी क्या requirement है उसी requirement के नुसर आपको आपके मंजिल तक पहुचाई जाएगी तो आप हमारे इस channel को subscribe कर लिजे अगर आप पहली बार देख रहे हैं आप हमारे वीडियो को like कर दीजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है आप हमारे इस वीडियो को share भी कर दीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसका फायदा उठा सकें तो यह हमारा जो channel है यह आपके लिए statistics का सबसे ही बेहतरीन feature लेके आएगा आप हमारे इस वीडियो को देखते रहे है like कर दीजिए share कर दीजिए और subscribe कर दीजिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल पर जो सकते हैं हमें Twitter पे follow कर सकते हैं आप हमें connect कर सकते हैं LinkedIn पे तो आप हमें Facebook पे join कर सकते हैं Sunday Classes Group के नाम से आपको हम मिल जाएंगे आप हमें friend request भेज कर सकते हैं और आप हमें WhatsApp या call भी कर सकते हैं हमारा mobile नंबर है 8227056819 आपको अगर किसी तरह की study material की जरुवत है तो आप हमें inform कर सकते हैं आप हमें comment कर सकते हैं और आप हमारे website www.sundaysclasses.com पे जा करके study material को download कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए थैंक्यू जैंग